जेहिल बाई सभी को कैसे आप सभी उम्मेद करते हैं बहुत अच्छे होंगे रालो इस समय आपके अंतिम समय चल रहा है SSE GD का आपके 18 खरवरी से एक्जाम भी होने हैं तो काफ की चारे कमेंट से पिछले वीडियो पर कि सर से पिसको हम क्या माने आपयोँ कि आपको इस समय अपना ESPOR Hamilton करना चाहिये मैंने आपको रणनिती भी हिसे अगर वीडियो आपने नहीं देखा तो आपके नंबर मिनिमम कहां से कहां तक आने चाहिए समझगे बात को यह बहुत जरूरी है ठीक है तो जो आपका सेफ स्कोर है वो कितना होना चाहिए अगर हम बात करें आंदाय प्रदेश की 2023 की फीजिकल की जो कटोप रही थी हाइस्ट वो थी 80 ठीक है इसमें सारा कुछ लिखावा धान से अगर आप इसको देखोगे और लोवेस थी 59 ठीक है मेडिकल के बाद में भी 80 रही हाइस्ट और जो फाइनल कटोप गई थी वो इसकी हाइस्ट गई थी 80 अगर आप आंदा प बात करें कि कौन से स्टेट की कितनी कटोप गई थी ठीक है अगला जो राज्य है वो है अरुनाचल प्रदेश इसकी जो फाइनल कटोप हम बात कर लेते फिजिकल की बात करें तो 28 बे गई थी बाद मेडिकल पर 53 यह नि लगबग 5 अंग बढ़ गई थी और जो फाइनल ग और तो फाइनल कटोप थी 59 वाले बच्चों का से इसफ में सेलेक्शन भी हो गया था यह नि मेडिकल के बाद में असम से मेरिट बिलकुल भी नहीं बड़ी हां बड़ी थी कुछ जैसे मानलो भी है सर्प अलग अलग मेकमों में लेकिन हां उस नंबर वाले को कोई न कोई फोर्च जरूर मिल गई थी मेरा कहने का मतलब यह है समझना बात भी दियार चेकर देखें तो फिजिकल के लिए कटोप गई थी पिछली बार एक सो नोग दोजार तेबिस की बात करां उन्दान इससे उपर नहीं जाएगी इसको आप आधार मान सकते हैं 100% क्यों क्योंकि पिछली बार क्या थी पोश्टे ज्यादा थी चूट भी तो तीन साल की थी इस बार पोश्टे कम है लेकि छूट नहीं है तो कटोप उससे उपर नहीं जाएगी है मेरी गारंटी आप इसको अपना आधार मान लीजिए फिर इसके बाद में फिजिकल के बाद में जो अगला है शती गड़ से गई थी 93 हाइस लो गई थी 40 हाइस तक ही अगर बात करे तो कितनी थी टरांजमें थी और लो थी 40 है नक्सल एयरा की थी स्ट केटे गरी की फिर जनल एयरिया की जनल केटे गरी की 101 और जो फाइनल सेलेक्षन हुआ वह एक सो तीर पर हो गया था और जो सबसे लो शेड़ गई थी 37 गटषे वह गई थी 75 यानि जिसके 75 नमर थे नक्सल एयरा से उ लेना एक बार उसके बाद में आपको टेलिग्राम गुरूब में भी यह करा दूंगा अगर दिल्ली की बाग करें दिल्ली से हाइस कटो गई थी 117 फिजिकल के लिए और फिर गई थी 123 बड़ी थी लोग से लोग गई थी तब उनका सेलेक्शन बढ़ करें तो 87 शेवन गई यह गई थी ऑचि expect योंको दिल्ली से थिकिए将 बाकती नहीं थी यह जिसका भी अगर दिल्ली में उसका सेलेक्षिन वाद लूब यह त villains भी कि गुजराट से गई थी वह भी एस्ट के टेगी 51 और बाद में गई थी 57 अगर बात करें पिछली बार गुजराट से तो हाई अगर आप इस बार भी 97 क्या स्कॉर कर लेते हैं यह 80 पलस इसकॉर भी करते हैं तो आपके काफी चांस रहेंगे गुजराट से साइनल सेलेक्शन की और समदके बाद को 84 97 91 यहां तक चले गई थी हरियाना की अगर हम बात करें तो 124 गई थी फिजिकल के लिए हाईस्ट और लड़कियों की एक सो पांच ठीक है फाइनल कटोब जो हरियाना की थी वो लगी थी 137 पर हाईस्ट फिर उसके बाद में 140 CISF में 130 CIRP में और ITBP की 135 गई थी हाईस्ट यह इन्ही में जो लो गई थी 119 लो थी लड़कियों की थी है 128 लड़कियों के लिए 127 भी लड़कियों की थी CIRP में और ITBP की 118 लड़कियों की कटोब जो लो है न द्यान रखना वो लड़कियों की है हाई यह वो लड़कों की मेक्सिमम के टेगरी वाइस यहां डिवाइड नहीं किया है मैंने दोनों के बीच का डिफ्रेंस यहां थी वह आपको पता के टेगरी वाइड कि आपकी कितनी गई थी ठीक है अगर आपको नहीं पता है तो आप इससे हममान लगा सकते हैं कि आप कौन सी के टेगरी हो यह है सबसे लोग और सबसे हाई यह वह जनल के टेगरी के लड़कों की है 101 अब आप देख लिए इसके बड़ी थी 106 पर नंबर आ गया था 102 पर भी नंबर आ गया था 103 पर भी नंबर आ गया यह नहीं जो फिजिकल की कटोप गई थी हाईस सबसे पहले 101 वह उसके बाद में 103 तक गई यह निए तीं अंक और बड़ी थी अगला इस्टेट है जमू एंड कस्मीर जमू एंड कस्म सब्सक्राइब में गई थी उसके बाद में 61 गई थी और 61 से फिर कुछ के टेगरी में हाईस्ट बता रहा हूं हुए और लोवेस्ट इस 32 तो हाईस्ट यहनि जर्नल के लिए कोई बच्चा है अगर वो यह पूछे कि मेरा कितना टार्गेट करना चाहिए 70 से 75 नंबर टार् सब्सक्राइब करना चाहिए तो मैं आपको बतूँ अगर आप जार्खंट से हैं तो आपका शेप स्कोर होगा 113 नंबर अगर आप जर्नल के टिग्री से 113 से 130 के बीच में आपके नंबर होने चाहिए एकर 113 नंबर भी आपके हैं इस बार 113 114 नंबर है तो आप से लिए तो आपको कितने नंबर टार्गेट करने चीए तो आपको कम से कम 90 नंबर लाने पड़ेंगे कितने नमब लाने पड़ेंगे 90 नमबर आपको जार खंट से लाने ही पड़ेंगे बैए करना तक ही अगर हम बात करें तो 55 पी पेले फिजिकल की गई थी और लगबग 55 से 60 के बीच में ही करना तक से यहां से ज्यादा उपर जाते नहीं है केरला का भी से में 95 पर राइस गई थी लो गई थी 65 पर और हंड्रेड के आसपास पूरी मेरिट कवर हो गई थी और लो आलों की कि बाद में क्यों पांच अंग के आसपास मेक्सिमुम पेसर से फिर चांसट गई थी और चांसट से बेथर यह निए चार से पांच अंग बड़ी थी ठीक है इस बात का ध्यां रखना लगदाग का भी शेम है छपन गई थी और यहां पर तो कुछ स्टी डिवाइड थी नहीं तो ज्यादा कुछ मेरिट गई नहीं मद्य प्रदेश इंपोर् अगर वह अगर वह एक सटी तो उनका एक सो नो पर भी सेलेक्शन हुआ था और कई बच्चियों का सो पर भी हुआ था अगर वह सब्सक्राइब बात करें 82 पिजिकल की कटोप गई थी फिर बढ़के 86 गई थी हाईस्ट कटोप और जो फाइनल कटोप है वह 86 से 92 तक बढ़ बच्चों का सेलेक्शन हो गया था महाराश से जनल के टेगरी में जा रखना और इससे बाकी नीचे ही है बाकी जो के टेगरी है वह तो जनल से नीचे यह तो उसी इसाफ़से में आपको बता रहा हूं इस बात को समझ लीजी मेगाले की बात करें 48 पर और फाइनल भी लग 53 पर हाइस्ट गई थी और 62 पर जिसमें बच्चे के 60 ए 62 के आज पास नमबर थे उसका कोई ने कोई फोस मिल गई थी उडिशा के अगर बात करें 99 पर फिजिकल के गई थी मेडिकल के भी उन नमबर पर गई थी और फाइनल नमबर तक जिसका था उसका सेलेक्शन हो गया थ भई पंजाब की बात करें तो भईयां सी ठीक है और उसके बाद में पांच अंक साथ अंक बढ़के 99 चली गई थी फिजिकल की कठोक और तो फाइनल गई थी जनल के टेगरी से वो गई थी जो फाइनल पाइन नाइन टी तक और लो के टेगरी की 81 तक यानि कम से कम 80 नमबर की बात करें तो 114 पर फिजिकल की कठोप लगी थी फिर साथ अंग बढ़के 121 पर मेडिकली कठोप लगी थी और फिर और अंध बढ़के 126 से शुरू वेते सेलेक्शन 126 जिस बच्चे के नमबर थे उसका सेलेक्शन हो गया था राजस्तान से पिछली बार 126 133 पर और फाइनल भी पचास पर सेलेक्शन हो गया था तेलेंगा ना पर भी शेम है तिरपुरा का भी शेम है उत्तर प्रदेश की बात करते हैं 121 गई थी जनरल की फिर शेंग बढ़के 127 से लिग थी फिजिकल के लिए फाइनल जो जनरल के टेटेकर की बात कर रहे हैं और जो नहीं है ध्यान रखना इस बात का उत्राखन से 107 गई थी फिर यहां से 5 अंग बढ़के 117 तक गई थी ठीक है यह अगर आप उत्राखन से था आप 120 स्कोर टार्गेट कर लिजे जनरल केटेगरी से हैं बाकी जनरल केटेगरी हैं इससे नीचे 23 नमबर अपना करते रहे हैं मैं जनरल केटेगरी का आपको आखरे बताता जा रहा हूं वेस्ट बंगाल से 86 पर हाइस गई थी 53 लोवेस्ट गई थी और 86 से 92 फाइनल गई थी यह निए अगर आप वेस्ट बंगाल से जनरल केटेगरी से नमबर नमबर स्कोर कर लिजे आपका बेड़ा पार हो जाएगा समझ गए तो यह सभी स्टेट की मैंने मोटा मोटा आपको बताएए वो जनरल केटेगरी बताएए अब आप अपनी केटेगरी वाई जिसको डिवाइड कर सकते हैं कि जो लोवेस्ट गई है वो ध्यान रखना सी केटेगरी पलस सी केटेगरी और इनमें ही लड़कियों की लोगे इसने ज्यान रखना तो इसके बीच में आपकी मेरिट रही है भाई ठीक है जै हिंद जै भारग